ड्रग्स एक ऐसा अपराद है जिससे दुनिया का कोई देश आज अज़ूता नहीं है ड्रग्स की लग इनसान को बरबादी की तरफ धकेल देती है और इसकी तसकरी देश की सुरक्षा के लिए बड़ा खत्रा है भारत लंबे समय से ड्रग्स के अवैद कारोबार से चूच रहा है लेकिन असी के दशक में हालाद नियंतरन से बाहर जाने लगे और इसका कारण था देश की भौगोलिक इस्थिती ड्रग्स की सप्लाई बढ़ने के साथ कई अन्य चुनोतियां सामने आने लगी और इनसे निपटने के लिए भारत सरकार ने नार्कोटिक ड्रग्स और साइको ट्रॉपिक सबस्टांसिस आएक्ट 1985 लागू किया ड्रग कानून को लागू करने में कई एजेंसियां कारे रत हैं सभी एजेंसियों के बीच समन में बना कर नोडल एजेंसिय के रूप में कारे करने के लिए 17 मार्च 1986 को नाकोटिक्स कंट्रोल ब्योरो का गठन किया गया तब से नाकोटिक्स कंट्रोल ब्योरो राष्ट्रिया एवं अंतरराष्ट्रिय स्तर पर विभिन एजेंसियों के साथ मिलकर भारत की नोडल एजेंसिय के रूप में कारे कर रहा है भारत ने कई देशों के साथ द्विपक्षिय और बहुपक्षिय समझोते किये हैं जिससे मादक पदार्थों की मांग और इसकी तसकरी को रोका जा सके भारत सरकार और राज सरकारें ड्रक्स के व्यापार खासकर सीमा पार से जो अवेद व्यापार चल रहा है उसे रोकने के लिए कई कदम उठा रही है भारत सरकार ने ड्रक्स के खिलाब चव तरफा प्रहार करने की राष्टिय स्तर पर योजना भी तैयार की है नाकोटिक्स कंट्रोल ब्योरो भारत सरकार की ड्रग विरोधी नेती के लिए प्रतिबध्ध है और Drug Free India Campaign के मिशन को हासिल करने में तिन राद जुटा है Narcotics Control Bureau सभी मोचों पर रणनीतिक तरीके से काम कर रहा है जहां एक और आपूर्ती और मांग में कमी लाने के प्रयास किये जा रहे हैं वहीं ड्रक से हुए नुकसान को कम करने की दिशा में भी काम किया जाता है वर्तमान में NCB ग्री मंत्राले के अधीन कारेरत है और इसके कार्याले देश भर में फैले हैं NCB, केंद्र और राज्य सरकार की विभिन एजेंसियों, अर्धु सैन्य बलों और अन्य सामाजिक संस्थानों के साथ मिलकर काम करता है मान्य प्रधान मंत्री जी के मागदासन में ग्रू मंत्राले ने ड्रक के खिलाप जिरो टॉलरंस की निती अपनाई है मेरा मानना है कि नसे की समस्या राष्टिय सुरक्सा के लिए भी एक बहुत बड़ी चुनोती है जिसको सभी के समन्वई से ही रोकाव समाप्त किया जा सकता है मोदी जी के नेतुरतों में हमने लडाई को समन्वईत और संस्थागत बनाया है इसके लिए गुरू मंत्रालर के नार्कोटिक्स कंट्रोल बीरो के तत्वाधान में नार्कोस समन्वईत तंत्र की स्थापना की है जिसका उदेश सभी एजंशों के बीच में समन्वई एवं तालमिल स्थापित करना है जिससे ड्रक की तसकरी पर अंकुस लगाने में हमें पून रूप से काम्याबी मिल सकती है माननिय केंद्रिय ग्रिहमंत्री जी की अध्यक्षता में तीसरी शीर्ष स्तरिय इनकॉड समिति की बैठक में विस्तरित कारे योजनात तैयार की गई भारत सरकार के मान्य ग्रहमंत्री की अध्यक्ष्टा में एपिक्स कमिटी मीटिंग का तीसरा सत्र दिसंबर 2021 में हुआ इस दोरान भारत की जीरो टॉलरेंस अगेंस ड्रग्स पॉलिसी को आगे लेते हुए कई महत्पूर निर्ने लिए गए इनमें से एक निर्ने है एनकॉड पोर्टल का स्थापना करना जो की स्टेट्स को मदद करेगा दूसरा निर्ने है कि जो चार्ट ट्रेयर मेकानिजम है एनकॉड का उसको रिगूरली करना और हर स्टेट को उसमें इंवॉल्व करना और ANTF Anti-Narcotics Task Force हर स्टेट में स्थापित करना तीसरा निर्ने है एक Narcotics Canine Pool जो एक अपने आप में बहुत बड़ा एसेट बन सकता है स्थापित करना जो स्टेट्स को और Central Agencies को भी मदद कर सके चौथा निर्ने है एक National Narcotics Helpline की स्थापना करना जिसे मानस की संग्या दी गई बुशे लगता है ये सबी डिसिशन्स बहुत कारगर और गेम चेंजिंग साबित हो सकती है NCB के लिए ड्रग्स के विरुधन लड़ाई पिछले कुछ सालों में और भी चुनोती पूर्ण हो गई है दरसल मादक पदार्थों की तसकरी के लिए अब डाकनेट और आधुनिक तक्नीकों का उप्योग होने लगा है World Drug Report 2021 के अनुसार लॉकडाउन ने इंटरनेट के माध्यम से मादक पदार्थों की तसकरी को तेज कर दिया है और ये अनुमान है कि डार्क वेब ड्रग बाजार अब सालाना 315 मिलियन डॉलर का है NCB आपराधिक गतिविधियों में आ रहे इन बदलावों का अनुमान लगाने में काम्याब रहा है और एजेंसी अब टेक्नोलोजी, उपगरह इमेजरी और साइबर फोरेंसिक्स के माध्यम से इन नवीनतम चुनोतियों का सामना करने में सक्षम है किस तरीके के ड्रग्स, किस कंट्री से उन ड्रग्स का यहाँ पर स्मगलिंग हो रहा है कौन से रूट्स को स्मगलिंग यूज कर रहे हैं, कौन से मेजर सिंडिकेट्स हैं, कौन से मेजर नेटवर्क हैं, जो कि इंटरनेशनली और नेशनली ओपरेट कर रहे हैं न केवल समाज को खोखला बनाता है, बलकि नसिली दवाओं की तसकर से अरजित धन देश की सुरक्षा के लिए भी बहुत बड़ा खत्रा है मुझे विश्वास है कि NCB और सभी हिद्धारों के कोई सामुहिक प्रयास से अपेक्सित सफलता हासिल होगी NCB इन अंतराश्ट्रिय सिंडिकेट्स को नष्ट करने के लिए पून समर्पन से काम कर रहा है In the recent years and months and weeks, the Narcotics Control Bureau has had major seizures because of heightened coordination between NCB, state police and agencies, national agencies like the NIA, Coast Guard and the Navy, as well as the intelligence agencies at the national level And finally, as a result of coordination between NCB and the International Drug Law Enforcement agencies of other countries, we have had major seizures across the board on international waters, national waters, on seaports, on land borders, as well as in the aerial route through the airlines This points to a good development and points to a more effective coordination in the future NCB अपने मखबिरों के विशाल नेटवर्क के माध्यम से खुफिया जानकारी जुटाता है और अन्य ड्रग कानून प्रवर्तन एजिंसियों के साथ मिलकर रेड करता है बारत में 2018 से 2021 के बीच 1881 करोड रुपे की ड्रग्स जब्द की गई 2011 से 2014 के बीच जब्द की गई ड्रग्स के मुकाबले ये तीन गुना अधिक है 2018 से 2021 के बीच करीम 35 लाख किलोग्राम माधक पदार्थ जब्द किये गए आपूर्टियों में कमी लाने के साथ-साथ NCB ड्रग्स की मांग में कमी लाने के लिए बड़े स्तर पर काम कर रहा है लोगों को नशीले पदार्थों के सेवन के दुश प्रभावों से बचाने के लिए साल भर नशा विरोधी जागरूपता अभियान चलाये जाते हैं NCB के एक online e-sankalp अभियान जीवन को हां कहें, ड्रग्स को ना शुरू किया है यह संकल्प देश भर में लाखों लोगों ने लिया है Narcotics Control Bureau endeavors for a drug-free society through coordination and cooperation with all stakeholders and creating synergy amongst them NCB also plays an important role in the field of drug demand reduction by sensitizing people about the dangers of drug abuse through conducting awareness programs NCB नशा मुक्ति केंद्रों के सहयोग से पीडितों के पुनर्वास का काम भी करता है जहां एक तरफ हम ये प्रयास कर रहे हैं कि लोग ड्रग्स से दूर हो ड्रग्स से दूर रहे वहीं दूसरी तरफ जो लोग इसकी चपेट पे आ गए हैं उन्हें सिक्षित करने से लेकर उनके उपचार और पुनर्वास पर भी ध्यान दिया जा रहा है अंतरराष्ट्रिय समनवय के माध्यम से NCB विदेशों में ड्रग्स मामलों में फसे निर्दोश भारतियों को घर लाने में भी सफल हुआ है इसके अतरिक्ड भी नार्कोटिक्स कंट्रोल ब्योरो के जिम में कई महतवपूर्ण काम सौपे गए हैं NCB plays a very important role in the capacity building and training of various drug law enforcement officers of various agencies and states in association with BPRND, NCB has developed five training modules which are meant for various rank officers like SPs, DSPs and intelligence officers in addition to that, public prosecutors, education department officials and civil societies are also being trained in drug law enforcement provisions and awareness activities आज जब देश आजादी का अमरित महुत्सो मना रहा है नाकोटिक्स कंट्रोल, ड्रग्स मुक्त भारत का संकल्प साकार करने के लिए जी जान से जुटा है अपने अच्छे स्वास्थ कलिए से नो टू ड्रग्स